हेलो फ्रेंट्स वेलकम टू शिवा लेर्णिंग फॉर मोर अप्डेट्स यू किरा उन्स लोग इंटो और वेबसाइट www.shivalearning.in फ्रेंट्स इस वीडियो मेरे पास सभी मेडिकल के स्टुटेंट्स के लिए एक काफी अच्छी न्यूज है गुड न्यूज है और वो न्यूज यह है कि जो मारी गवर्मेंट है उन्होंने काफी अच्छा स्टैप जो हो उठाया है और उसके अंदर एक कमेटी बनाए गई ह जिसको नैशनल फी रेगुलेटरी कमेटी राव दिया गया है और जैसी यह कमेटी बनती है उससे जो प्राइवेट कॉलेजिस की फीस है वेडिकल कॉलेजिस की वो काफी हद तक कम हो जाएगी और जो भी उपनबारी फीस अभी तक चार्च करते थे उस पर नके लकस दिया तो एक नैशनल फी रेगुलेटरी कमेटी बनने वाली है जो डिसाड करेंगी कि प्राइवेट उनिवरस्टी इस में कितने बच्चों से लेनी है और कितने बच्चों से लेनी है तो तीचे बैडिकल के रिगार्डिक इसमें लिखा हूं मैं वहाँ पर भी आपको ले जाता हूं उससे पहले एक पैरा और पढ़ लेते हैं इसका जिसमें लिखा है तो इस पैरा में लिखा है कि एक मीटिंग वी टी चेयरेड बाया चार्टी मिनिस्टर प्रकार्श करेंगे उसको कंट्रोल करेंगे उसको रेगुलेट करेंगे तो आइए सीधे हैं में इसके रिकार्डिंग क्या लिखा है उस पर भी आते हैं तो डेवलोप्मेंट कम्स वीक आफ्टर दा एचार्डी मिनिस्ट्री आक्स दा बोर्ड ऑफ गोवनर्स भी ओजी विच डिप् चाहिवरो है और उसके पास पैसा है वह पेकर सकता है तो वह भी Mbps कर लेता है बढ़ जो अच्छे मार्ट लाता है 450 तक मार्ट लाता है उसका एडबिशन नहीं हो पाता काफी सारे रिजंसे अगर वो कोटे नहीं आता है और उसके पास पैसा नहीं है प्रेमेंट मेडिक कॉलेज में पढ़ने के लिए तो एक करोड तक ऐसे इस कॉलेजिस चार्ज करते हैं तो आशा है कि इसके आने के बाद काफी हद तक रिलिफ मिलेगा जबी कमिशन बन जाएगा कमीटी बन जाएगी और इसमें एक लिखा भी हुआ है कि प्रिवियस स्टेट बाइस सी लास्ट करोड पर येर तो जो एक एक करोड तक चार्ज करते थे और जाना जाना फीस चार्ज करते थे यूजी सी ने उस पर एक रूल भी लगाया था बट उनको सुप्रिम कोड में नाखिल करा गया सारी प्राइविट मैडिकल यूनिवरस्टी ने और उसके बाद सुप्रिम कोड ने उस पर स्टे लगा दिया और वो स्टे अभी भी जा रही है तो यह सब पिछली बार से ऐसा लग रहा है कि काफी अच्छा होगा अगर इस बार यह कमिट्टी ढंक से बच जाती है तो तो इस वीडियो में आपको यही सब ड्यूज मुझे देनी थी और इसी रेगुलर आपको मिलती रहे मिलते नहीं वीडियो में ऐसी नहीं जानकारियों के साथ तब तक के लिए नमस्कार